Hey guys, welcome back to my channel Maa Beti kitchen star. तो गाइस, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही delicious eggless suji mango cake की रेसिपी लेकर आई हूँ। आप बहुत दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे कि कोई सूजी से mangocake बना करके आपको दिखाऊं, तो आज मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से इस केक को बनाया है और अभी मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ कि ये अंदर से कितना ज़्यादा स्पॉन्जी और कितना टेस्टी बना है। इसके अलावा हमें इसके लिए क्या ज़रूरत नहीं है पहले वो जान लीजिए। जैसे कि दही, सूजी के केक में अक्सर दही डाला जाता है, बट इस रेसिपी के लिए आपको दही की ज़रूरत नहीं होगी। इसके अलावा हम कोई भी इसमें सिट्रिक एसिड वगैरह यूज़ नहीं करेंगे, लाइक विनेगर वगैरह हम इसमें नहीं डालेंगे, ना ही लेमन डालेंगे। तो फिर कैसे इतना सॉफ्ट और स्पंजी केक बनेगा वो आज मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में। और तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के हम शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। देख तो लिया ही आपने कितना अच्छा बना है ये। तो गाइस, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और बहुत ज़्यादा हो सके तो इसे शेयर करने की कोशिश करें ताकि सब लोग अपने घर में टेस्टी टेस्टी केक बना सकें। तो यहाँ पर इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए है शुगर। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी शुगर ली है और सारा मेज़रमेंट जो है मैंने इस कटोरी के नाप से किया है। और एक कटोरी हमने यहाँ पे सूजी ली है। यहाँ पे सूजी का मैंने ग्राम लिख दिया है, ये लगभग ढाई सौ ग्राम के करीब सूजी है। सूजी आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब अगर थोड़ी मोटी वाली है मोटी वाली यूज़ कर सकते हैं, बारीक वाली है बारीक वाली यूज़ कर सकते हैं। जो भी सूजी आपके पास हो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और इन दोनों को हम अच्छी तरह से चला लेंगे। चीनी को सूजी के साथ पीसने का फ़ायदा यही होता है कि सूजी बहुत अच्छे से एकदम पाउडर हो जाती है और इसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पे आपको बता दूँ, सूजी को कई जगह रवा भी बोला जाता है, कई जगह सेमोलिना भी बोला जाता है। तो आपके यहाँ इसे ज़्यादातर क्या बोला जाता है आपको कमेंट करके मुझे बताना है। तो देखिए, हमने चीनी और सूजी का पाउडर बना लिया है, अब उसे साइड में रखेंगे। अब मैंने एकदम पका हुआ यहाँ पर लिया है मैंगो, यानी कि आम ले लिया है पका हुआ। पिछली बारी जब मैंने सूजी कढ़ाई केक डाला था तो आप लोगों ने बहुत पूछा था कि किस तरीके से इसे बनाया है और कैसे बनाया है, <clears throat> तो वो बताएं कि किस तरीके से हमने मैंगो को कट किया है। और बहुत जने समझ नहीं पा रहे थे कि मैंगो है या कुछ और है। तो आज मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे मैं मैंगो को कट करती हूँ, जिससे मैंगो के एकदम क्यूब्स के क्यूब्स निकलते हैं और मैंगो ज़रा सा भी बर्बाद नहीं होता है। तो मैं हरदम जब भी रेसिपी के लिए मैंगो यूज़ करती हूँ तो पहले उसका जो छिलका है वो चाकू की मदद से उतार लेती हूँ। ऐसे में क्या होता है ना कि हमें एकदम बहुत ही अच्छे से क्यूब्स मिल जाते हैं मैंगो के। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे इसे कट करना है। तो बस सिंपल, जैसे हम लोग खाने के लिए मैंगो कट करते हैं, फिर हम आराम से इसे ऐसे कट कर लेंगे। अब क्या होगा, इसके क्यूब्स निकल जाएंगे आराम से और मैंगो बर्बाद नहीं होगा। तो बहुत उस बार रेसिपी में आप लोगों ने पूछा था मैंने कैसे मैंगो कट किया है, तो सोचा कि आज आप लोग के साथ शेयर कर दूँ।
तो अब मैंगो को हम कट करके रेडी कर लेंगे और इसे हम डालेंगे। इसके अलावा जैसे कि मैंने आज आपको बताया है कि आज हम इसमें दही का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं और ना ही हम इसमें लेमन जूस या विनेगर डालने वाले हैं। तो उसका रीज़न क्या है, कोई भी चीज़ जब हम ऐसी चीज़ नहीं यूज़ करते हैं तो उसके अलावा हम उसके बदले में कोई चीज़ डालते हैं। तो आज हम क्या डालेंगे और क्या ज़रूरी है वो बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए, पहले तो हमें तेल लेना है। तेल से हमारा जो सूजी का केक है बहुत सॉफ्ट बनेगा। मैदे के केक में तो आप तेल थोड़ा छोड़ भी सकते हैं, बट सूजी के केक में तेल डालना या बटर डालना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर एक चौथाई कटोरी ही मैंने डाल दिया तेल। और ये हमने जो मैंगो कट किया, आप देख सकते हैं कितना अच्छा मैंगो कट हुआ है और काफ़ी बड़ा मैंगो था, तो काफ़ी सारे इसमें मैंगो के क्यूब्स निकल के आए हैं। अब मैंगो को और तेल को हमें बिल्कुल अच्छी तरीके से पीस लेना है। इससे क्या होगा कि तेल में, तेल भी इसके अंदर बिल्कुल अच्छे से समा जाएगा और इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब ये जो बड़े क्यूब्स हैं मैंगो के, चाहे तो आप इसे डला रहने दें, ये बीच में जब अब जो है हमने इसे अच्छी तरीके से पीस लिया है। चाहे तो मैंगो के क्यूब्स रहने दें, उससे लाइक टूटी फ्रूटी जैसा टेस्ट आता है जैसे केक में डाल दिया। अब यहाँ पर मैंने येलो कलर डाला है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है ये। मैंने यूँ ही डाल दिया है, चाहती तो मैं भी इसे स्किप कर सकती थी, बट मुझे लगा कि मेरे जो मैंगो है उसका कलर उतना अच्छा नहीं है तो मैंने इसमें थोड़ा सा इसमें डाला है। बट आप इसके लिए परेशान मत होइए, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो। अब लॉकडाउन में मेरे पास Butter Paper सच में नहीं बचा है, तो इस वजह से मुझे हर रेसिपी में ये आपको तरीका बताना पड़ रहा है। और अच्छा भी है, आप लोगों को ये तरीका पता होना चाहिए। बाई चांस अगर आपके यहाँ भी Butter Paper नहीं है तो आप क्या करें, इस तरीके का केक टिन में आपको अच्छे से Oil लगा लेना है। Oil लगा लें, घी लगा लें, बटर लगा लें, जो भी हो आप वो लगा लें। इसके बाद इसमें आधी छोटी चम्मच के नाप से गेहूं का आटा या फिर मैदा, जो भी आप डस्ट करना चाहें, इससे अच्छे से डस्ट करें। अब बहुत बार कहते हैं कि केक निकला नहीं है, निकला है तो मैदा नीचे का जल गया है। अगर मैदा नीचे का जल गया है that means आपने ओवर कुक कर दिया है, और ना निकलने की तो कोई बात ही नहीं, इससे केक हंड्रेड परसेंट जो है निकल जाता है टिन से। अब देखिए ये जो सूजी और चीनी पीसा था ना, इसमें हमें मिलाना होगा मैंगो और Oil वाला प्यूरी। तो ये मैंगो और Oil वाला प्यूरी हम सारा का सारा इसमें डाल देंगे। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आज हम Curd लेमन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो मैंगो होता है वो वैसे ही खट्टा होता है, उसमें अपना सिट्रिक एसिड होता है, तो इसमें बाहर से हमें कोई सिट्रिक एसिड मिलाने की ज़रूरत नहीं है। इस वजह से हमने जो है यहाँ पर मैंगो के साथ जो है Curd का इस्तेमाल नहीं किया, ना ही लेमन जूस का इस्तेमाल किया, क्योंकि मैंने जैसे कि आपको बताया कि मैंगो खुद ही खट्टा होता है और बेकिंग पाउडर डालने के लिए हमें खट्टी चीज़ की ज़रूरत होती है, जिससे कि हमारा बेकिंग पाउडर जो है वो एक्टिव हो जाए। तो इस वजह से इसमें पहले से ही ये खट्टी चीज़ है। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। भले ही आपने सूजी पीस ली है, सूजी एकदम पाउडर हो गई है, इसके बाद भी मैं अब हम इसे अच्छी तरीके से बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया, भले ही आपने सूजी कितना भी अच्छी तरीके से पीसा हो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम इसे ढक कर के लगभग आधे घंटे के लिए नहीं तो कम से कम पंद्रह मिनट के लिए तो इसे छोड़ ही दें। तो पंद्रह मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगी। और इसके बाद आपको दिखा दूं कि यहाँ पर सिर्फ आधी कटोरी दूध का ही इस्तेमाल हुआ है। सिर्फ आधी कटोरी दूध में ही हमारा बैटर जो है वो बन करके तैयार हो गया है। अब मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ा था। सूजी ने जो एक्स्ट्रा दूध था वो एब्जॉर्व कर लिया है, सूजी एकदम फूल चुकी है। अब इसे बहुत अच्छे से फेंटना ज़रूरी है, तो इसे दो से तीन मिनट के लिए आप प्रॉपरली अच्छे से फेंट लीजिए ताकि इसके अंदर जो है एयर बन जाए और फिर हमारा जो केक है वो बहुत ही अच्छा बनेगा। अब बेकिंग सोडा डाल देंगे, तो यहाँ पर आधी चम्मच हमने बेकिंग सोडा डाला है। इसके अलावा हमने बेकिंग पाउडर डालना है, तो जिस स्पून से हम लोग खाना खाते हैं उसी के नाप से हम डेढ़ चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ चम्मच जो है बेकिंग पाउडर डाल दिया है, ये पूरा डेढ़ चम्मच है। अब इसे जो है हम मिला लेंगे। और अगर आपको लगे कि बैटर थोड़ा सा ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मुझे अभी लग रहा है, इसको मिलाने के बाद पता चलेगा कि क्या कंसिस्टेंसी होती है। तो मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा है एकदम। तो ये देखिए मुझे थोड़ा सा ये थिक लग रहा है, तो मैं इसमें दूध मिलाने वाली हूँ। तो लगभग दो चम्मच के करीब मैं इसमें दूध मिला रही हूँ। अब इसे हम प्रॉपरली मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए ये हमारा बैटर जो है वो बन करके बिल्कुल तैयार है। अब इसमें कुछ भी करने की या फिर कोई भी एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट डालने की ज़रूरत नहीं है। एक बार मैंने स्पैचुला से इसको एक सा कर लिया है ताकि आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकें। अब इसे हम जो है मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे। और यहाँ पर जितना आएगा हम उतना ही डालेंगे, ओवरफ्लो ना करें, नहीं तो ये ओ, मतलब ओवर ना भरे, नहीं तो ये ओवरफ्लो हो जाएगा। और स्पैचुला की मदद से इसे एक बार बराबर कर दें। और इसके बाद आप चाहें तो इसे डेकोरेट कर सकते हैं टूटी फ्रूटी से या फिर ड्राई फ्रूट से। यहाँ पर टूटी फ्रूटी मेरे पास बहुत थोड़ी सी ही बची हैं, जिनको मैंने पता नहीं क्यों बचा के रखा है, तो आज मैंने सोचा इसे ड्राई फ्रूट से ही कर देती हूँ। वैसे भी इसको आप ड्राई फ्रूट के साथ खाएंगे आपको अच्छा लगेगा। और साथ में थोड़ा सा इस तरह से पिस्ता जो है बहुत ही बारीक, सिर्फ डेकोरेशन के लिए। तो चलिए अब इसे हम बेक करते हैं। बेक करने के लिए मैंने कढ़ाई का इस्तेमाल किया है, एक प्लेट को उल्टा करके रखा है और इसे हम पाँच मिनट के लिए गर्म कर लेंगे। ये हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुकी है। अब इसके अंदर इस तरह से हम मोल्ड को रख देंगे और ढक करके इसे तीस से पैंतीस मिनट के लिए हम धीमी आंच पर पका लेंगे। और अब आप हमारे केक का कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आया है। मैंने इसे एक बार और भी चेक किया था और अब ये बिल्कुल पक चुका है। तो इसका कलर जो है मुझे बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हमने इसमें थोड़ा कलर भी ऐड कर दिया था, इस वजह से ये एकदम ब्राइट बना है।
और अब जो है हमने इसे पलट करके निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा परफेक्ट जो है ये बेक होकर के तैयार हुआ है। ऐसा केक आप भी घर पे बना सकते हैं, कुछ भी गड़बड़ नहीं होगी अगर आप बिल्कुल मेरे तरीके से बनाएंगे। बहुत ही आसान है इस केक को बनाना, साथ में इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मैंगो बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और आप बता सकते हैं मुझे कमेंट करके कि आपका फेवरेट फ्रूट क्या है। आ, वैसे मेरा फेवरेट फ्रूट तो पाइनएप्पल है, बट मैंगो भी काम चला लेती हूँ। <laughs> तो ये मैंगो केक है, बट मैंगो केक भी अच्छा लग रहा था, बट मैंने सच्ची बताया कि मेरा पाइनएप्पल फ्रूट जो है बहुत ही फेवरेट है। और अंदर से आप इसका टेक्सचर देखिए, है ना लाजवाब। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फेवरेट फ्रूट बताना मत भूलिएगा कमेंट में।